Hello and welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं general characters of protozoa. Protozoa के सामान्य लक्षणों के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। Protozoa को फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग किंगडम प्रोटिस्टा में रखा गया है और प्रोटिस्टा में यूकैरियोटिक एंड यूनिसेलुलर यानी यूकैरियोटिक और एक कोशिकीय ऑर्गेनिज्म जीवों को शामिल किया गया है, जिसके अंतर्गत protozoa को भी रखा गया है। प्रोटोजोअन जो कि एक कोशिकीय और यूकैरियोटिक होते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमें कुछ प्रोटोजोन्स दिखाई दे रहे हैं एनिमेशन के थ्रू। ये एक कोशिकीय होती हैं, सिर्फ एक ही कोशिका यहाँ पर पाई जाती है। Protozoa को हम यहाँ पर फाइलम protozoa के रूप में पढ़ रहे हैं, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे जिसके क्लासिफिकेशन की, कि वर्गीकरण में हम इसको protozoa को फाइलम के रूप में नहीं जाकर, नहीं जानकर इसको सब किंगडम protozoa के रूप में जानते हैं और फिर इसके बारे में और डिटेल से जानते हैं, जो कि वर्तमान में जो प्रोटोजूलॉजिस्ट के द्वारा ये दिया गया था। शुरू करते हैं सबसे पहले इसके सामान्य करेक्टर। तो सामान्य करेक्टर से पहले हम एक बात और जानते हैं, इसके पूरे जो एनिमल किंगडम है उसमें किस प्रकार से क्लासिफिकेशन किया गया है, फिर हम इसके सामान्य करेक्टर जानेंगे। तो पूरे एनिमल किंगडम यानी पूरे एनिमल्स को एनिमल किंगडम में रखा गया है। तो जितने भी एनिमल्स हैं उनको हमने दो ग्रुप में डिवाइड किया है। पहला जो ग्रुप है उसको हम कहते हैं नॉन कोर्डेट और दूसरा जो ग्रुप है उसको हम कोर्डेट कहते हैं, यानी कोर्डेटा में जिनको रखा गया है। कोर्डेट्स में नोटोकोड पाई जाती है और नोटोकोड अगर वो वर्टिब्रल कॉलम में कन्वर्ट हो जाती है तो उन ऑर्गेनिज्म को हम वर्टिब्रेट्स कहते हैं, और अगर नोटोकोड परसिस्ट रहती है तो हम उनको इनवर्टिब्रेट्स कहते हैं, क्योंकि इनमें वर्टिब्री नहीं पाई जाती है, नोटोकोड ज़रूर पाई जाती है। इसके अलावा नॉन कोर्डेट्स को हम सामान्य रूप से इनवर्टिब्रेट्स तो कहते ही हैं, क्योंकि वहाँ पर नोटोकोड तो पाई नहीं जा रही, ना वर्टिब्री पाई जा रही है, इसलिए इनको इनवर्टिब्रेट्स कहते हैं। इनवर्टिब्रेट्स नहीं पाई जा रही है, वर्टिब्रेट्स। तो पूरे एनिमल किंगडम को T I Storer and R L Usinger द्वारा 31 फाइला में डिवाइड किया। फाइलम जो वर्ड है वो सिंगुलर है और फाइला का मतलब है वो मल्टीपल के लिए यूज़ किया जाता है, प्लूरल वर्ड के लिए यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर 31 फाइला रिपोर्ट किए गए हैं, उनमें से 31 में से 10 मेजर फाइला हैं और 21 माइनर फाइला हैं। 10 उसमें मुख्य फाइलम है और जो 21 है, 21 जो हैं वो माइनर फाइलम के रूप में जाने जाते हैं।
Vertebrates and invertebrates term given by Jean Baptiste Lamarck. Lamarck द्वारा वर्टिब्रेट्स और इनवर्टिब्रेट्स शब्दों का प्रयोग किया गया है। एनिमल्स नॉन कॉर्डेट्स, एनिमल्स में जो non chordates contain around 95 to 97 animals, around 95 to 97 percent जितने भी एनिमल्स हैं वो नॉन कॉर्डेट्स होते हैं और रिमेनिंग जो कॉर्डेट्स हैं वो अराउंड 3 टू 5 प्रतिशत एनिमल्स कॉर्डेट्स बनते हैं। जो मेजर और माइनर फाइलम, यहाँ पर कुछ माइनर फाइलम दिखाए गए हैं और मेजर टेन फाइलम यहाँ पर दिखाए गए हैं। जैसे कि मेजर फाइलम के रूप में Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Nemathelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata and Chordata. Minor phylum के रूप में यहाँ पर दिखाया गया है Ctenophora, Nemertea, Rotifera, Gastrotricha, Nematomorpha, Acanthocephala, Bryozoa, Tardigrada, Brachiopoda and Sipunculoidea. ये कुछ माइनर फाइलम है और भी माइनर फाइलम है। यहाँ वीडियो की सीरीज में मैं आप लोग के लिए मेजर फाइलम के बारे में बताऊंगा, साथ ही साथ एक माइनर फाइलम जो टीनोफोरा है उसको भी हम जानेंगे। अब हम शुरू करते हैं इसके प्रोटोजोआ की बेसिक इंट्रोडक्शन के बारे में, फिर हम सामान्य करेक्टर समझेंगे। प्रोटोजोआ दो शब्दों से मिलकर बना है और दोनों जो शब्द हैं, सॉरी फॉर ग्रीक वर्ड से ओरिजिनेट हुए हैं। ग्रीक वर्ड है प्रोटो और जोआ का मतलब हो गया एनिमल, यानी प्रोटो एंड जोआ ये दो ग्रीक वर्ड हैं। प्रोटो का मतलब फर्स्ट और जोआ का मतलब एनिमल, यानी ये फर्स्ट एनिमल हैं। इन्हें प्रिमिटिव एनिमल्स भी कहते हैं, यानी आदिम जंतु भी इनको कहते हैं। ये जो जीव होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं, यानी एक कोशिकीय होते हैं, एंड यूकैरियोटिक, यानी इनकी जो सेल होती है, इनकी जो एक कोशिका होती है वो यूकैरियोटिक प्रकार की होती है। और प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में आप डिफरेंस अच्छी तरह से जानते हैं। स्टडी ऑफ protozoa, protozoa का अध्ययन प्रोटोजोलॉजी कहलाता है। Phylum Protozoa is third largest phylum. Phylum जो प्रोटोजोआ है वो तीसरा सबसे बड़ा फाइलम माना गया है। हालांकि वर्तमान में प्रोटोजोआ को फाइलम नहीं मानकर सब किंगडम प्रोटोजोआ माना गया है। इसको हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे इसके क्लासिफिकेशन में कि इसका वर्गीकरण किस प्रकार से किया गया है। About 65,000 known species of phylum Protozoa. Protozoa की लगभग 65,000 स्पीसीज अब तक डिस्क्राइब की जा चुकी है। उनमें से कुछ स्पीसीज इनकी एक्सटिंक्ट भी इनमें शामिल है।
Protozoans are unicellular. Protozoans जो होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं। In which single cell perform all biological functions, जिसमें एक सिंगल, एक सिंगल कोशिका पूरे जैविक कार्य संपादित करती है। एज इन मल्टीसेलुलर एनिमल, जैसे कि मल्टीसेलुलर एनिमल्स में जो अलग-अलग कोशिका अलग-अलग प्रकार के कार्य करती है, यहाँ पर सिंगल सेल ये पूरे जो इसके कार्य होते हैं एक जीव के समान, वो पूरे कार्य सिंगल सेल करती है। सो, इनको कई बार हमें यूनिसेलुलर नहीं कहकर, यानी एक कोशिकीय नहीं कहकर, इन्हें एसेलुलर यानी अकोशिकीय और नॉन सेलुलर भी इनको कहते हैं। यहाँ डायग्राम में जैसे कि यहाँ पर ये अमीबा दिखाया गया है। अमीबा एक कोशिकीय होता है जिसको आप अच्छे से इसका नाम सुनेंगे। दूसरा जो है वो यूग्लीना है, वो भी एक कोशिकीय होता है। कुछ एग्जाम्पल को भी हम साथ-साथ ध्यान में रखते हुए ताकि आसानी से हमें याद हो जाए, क्योंकि प्रोटोजोन्स में बहुत सारे एग्जाम्पल ऐसे हैं जो हमें याद रखने हैं, क्योंकि कई बार एग्जाम में उनको सीधे पूछा जाता है। Protozoa word given by George August Goldfuss. Goldfuss नामक वैज्ञानिक द्वारा protozoa शब्द दिया गया 1818 में। Antonie van Leeuwenhoek was first person would see the protozoa. Antonie van Leeuwenhoek वो पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने protozoa को देखा। हालांकि इन्होंने बैक्टीरिया को, छोटे-छोटे जीवों को इन्होंने पहली बार, कई सारे ऐसे जीव थे जिनको पहली बार देखा। ऐसा इसलिए क्योंकि एंटोनी वॉन लीवेनहोक द्वारा पहली बार सरल सूक्ष्मदर्शी का निर्माण किया गया। इन बिल्कुल जो छोटे-छोटे लेंस थे इनको जोड़कर इन्होंने एक सिंपल लेंस का निर्माण किया और कई सारे छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को इनको इनके द्वारा देखा गया। अब इंट्रोडक्शन के बाद में हम समझते हैं protozoa के जनरल कैरेक्टर्स। जनरल कैरेक्टर इनके सामान्य लक्षण। Protozoa का डिस्ट्रीब्यूशन सबसे पहले, यानी इसका वितरण कॉस्मोपॉलिटन होता है, यानी ये संसार में सभी जगह में मिल जाते हैं, संसार भर में ये पाए जाते हैं। Protozoans are simple, protozoa बिल्कुल सरल एंड प्रिमिटिव होते हैं और आदिम प्रकार के होते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि एक ही कोशिका पाई जा रही है। जब भी हम एनिमल्स की बात करेंगे तब हम मल्टी सेलुलर की बात करेंगे, हम कुछ टिश्यू की बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक सिम-, सिंपल सेल है, एक कोशिका है और ये आदिम प्रकार के होते हैं क्योंकि एक कोशिका से बहुकोशीय जीवों का निर्माण होता है, ये हम जानते हैं। तो एक कोशिकीय जीवों को हम प्रिमिटिव मानते हैं। They are small. Protozoa जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो छोटे होते हैं, ten to hundred micrometer in diameter. इनका डायमीटर लगभग टेन टू हंड्रेड माइक्रोमीटर का होता है। हालांकि ये एक सिर्फ रेंज है जो एवरेज रेंज है, इससे बड़े भी होते हैं ऑर्गेनिज्म, यानी protozoa के जो सदस्य हैं वो सौ माइक्रोमीटर से भी बड़े हो सकते हैं।
ये यूनिसेलुलर होते हैं, यूजुअली माइक्रोस्कोपिक होते हैं। चूँकि एक ही कोशिका रखते हैं तो हमें इनको देखने के लिए, क्योंकि कोशिका बहुत छोटी होती है तो देखने के लिए इनको माइक्रोस्कोप की आवश्यकता पड़ती है। Not visual visualise without a microscope, इनको हमें नेकड आई से नहीं देख सकते, माइक्रोस्कोप की सहायता से ही हम इनको देख सकते हैं। Most species are free living, अधिकांश जो स्पीसीज होती है वो फ्री लिविंग होती है, यानी यह बिल्कुल अपना स्वतंत्र जीवन यापन करती है और इनका आवास हो सकता है स्वतंत्र यापन में, वो एक्वेटिक हो सकती है, फ्रेश वाटर में भी पाई जा सकती है और सी वाटर में भी पाई जा सकती है। और अगर एंड सम आर पैरासाइटिक, और कुछ होती हैं वो परजीवी के रूप में पाई जाती है, जो कि कुछ बहुत ही कम है एक्टोपैरासाइटिक, और अधिकांश जो होती है वो एंडोपैरासाइटिक स्पीसीज इनमें पाई जाती है, इनकी पाई जाती है। Most species are free living, अधिकांश जो इनकी जातियाँ होती है प्रोटोजोन्स की वो फ्री लिविंग होती है, और कम स्पीसीज होती है वो पैरासाइटिक होती हैं, और पैरासाइटिक में अधिकांश जातियाँ जो होती हैं वो एंडोपैरासाइटिक होती हैं, ये आप ध्यान रखेंगे। कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। फ्री लिविंग जैसे कि अमीबा फ्री लिविंग है, पैरामीशियम वो भी एक फ्री लिविंग ऑर्गेनिज्म है। पैरासाइटिक कुछ ऑर्गेनिज्म का नाम देखते हैं, क्योंकि सामान्य रूप से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में भी पूछे जाते हैं और आपको सामान्य जीवन में भी हमारे महत्व के हैं। जैसे कि पैरासाइटिक में जैसे कि एंटामीबा, जिनका एंटामीबा हिस्टोलिटिका जैसे आपने स्पीशीज़ का नाम सुना हो, यहाँ पर जो एंटामीबा, प्लाज्मोडियम, लिस्मानिया और जियार्डिया, ये यहाँ पर स्पीशीज़ का नाम नहीं है, ये जीनस का नाम है। इनकी जो स्पीशीज़ होगी अलग-अलग प्रकार की स्पीशीज़ से अलग-अलग प्रकार की बीमारियाँ होती हैं, लेकिन ये सभी बीमारियाँ उत्पन्न करते हैं। जैसे कि एंटामीबा, प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम जो कि मलेरिया का पैरासाइट है, पैरासाइट है जो कि आप जानते हैं उसकी चार स्पीशीज़ पाई जाती है, लिस्मानिया और जियार्डिया। डायग्राम में आपको प्लाज्मोडियम दिखाया गया है, लिस्मानिया इस तरह का होता है और ये जियार्डिया है जो कि ये सभी डिजीज़ उत्पन्न करते हैं, बीमारी उत्पन्न करते हैं। दे आर सोलिटरी, यानी ये एकल होते हैं, अकेले अपना जीवन यापन करते हैं। जैसे कि यूग्लिना, अमीबा, ये अपना अकेले पाए जाते हैं। इसके अलावा अधिकांश इनके एकलीय पाए जाते हैं, लेकिन कुछ एक आध ऐसे होते हैं जो कॉलोनियल होते हैं, यानी कॉलोनी में पाए जाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में Dictyostelium and Proterospongia. Individual are alike and independent. ये जो जीव होते हैं वो एक कॉलोनी बनाकर रहते हैं, यानी ये पास पास रहते हैं और पास पास पाए जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये एक जीव दूसरे पे डिपेंड नहीं रहेगा। ये बिल्कुल अपना अपना अलग अलग जीवन जीते हैं, अपनी अपनी जो एक्टिविटी है वो अलग अलग ही करते हैं, बस साथ साथ में एक गुच्छे के रूप में ये पाए जाते हैं, इसलिए इनको कॉलोनियल कहते हैं। They have a simple body organisation.
Protozoans में एक बिल्कुल सरल प्रकार का शारीरिक संगठन पाया जाता है, जैसे कि with a protoplasmic grid of organisation, जैसे कि प्रोटोप्लाज्मिक ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में पाया जाता है, यानी जीवद्रव्य स्तर का इसमें ऑर्गेनाइजेशन पाया जा रहा है। कैसे हुआ जीवद्रव्य स्तर का? क्योंकि एक ही कोशिका है, जो भी कार्य करेगा वो प्रोटोप्लाज्म में उपस्थित जो भी कंपोनेंट्स हैं वही इसके कार्य करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं करेक्टर्स में, unicellular body perform all activities. एक कोशिका जो होती है वो शरीर के सभी कार्य कर रही है। इसका मतलब क्या हुआ? Sub cellular physiological division of labour is present, यानी सब सेलुलर यानी सेल के अंदर की तरफ इसमें फिजियोलॉजिकल डिवीजन हो जाता है कि तुम, तुम्हारे जो सेल का जो प्रोटोप्लाज्म है उसके कुछ कंपार्टमेंट में कुछ कुछ कार्य संपादित किए जाते हैं। तो इस तरह का sub cellular physiological division of labour is present होता है इनकी सेल में। इनके शरीर के आकार की बात करें या सेल की बात करें, क्योंकि सेल और यहाँ पर इनके शरीर की बात यानी एक ही सेल है या हम ये कहें कि पूरी बॉडी एक सेल है तो समान बात है। तो बॉडी शेप इनकी वेरिएबल होती है यानी परिवर्तनीय होती है। कैसे? मे बी इर्रेगुलर, अनियमित आकार के होंगे, स्फेरिकल गोलाकार हो सकते हैं, अंडे समान होते हैं और इलोंगेटेड यानी लंबे आकार के हो सकते हैं। एक्चुअली ये कई प्रकार के आकृति में पाए जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर कुछ यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं। जैसे कि ये डिडिनियम है, पैरामीशियम है, स्टेंटोर है, डिफ्यूजिया है, ट्रिपनोसोमा, कार्सेसिनियम है, यूग्लिना, अमीबा। ये इनकी आकृति जब आप देखते हैं तो बिल्कुल अलग-अलग प्रकार की दिखाई देती है। तो ये अलग-अलग आकृति की पाए जाने के कारण इनमें हम सिमेट्री भी उसी अकॉर्डिंग हमें समझ में आती है। जैसे कि बॉडी सिमेट्री में हम बात करें कि आइदर नन, या तो वहाँ पर सिमेट्री नहीं पाई जाती क्योंकि वो अधिकांश इर्रेगुलर होते हैं, अनियमित आकार के होते हैं। तो अनियमित आकार के जब हो जाते हैं तो हम उनको बराबर दो भागों में नहीं बांट सकते, तो वहाँ पर सिमेट्री नहीं पाई जाती है। बाइलेटरल सिमेट्री कुछ ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलती है, रेडियल सिमेट्री भी यहाँ पर पाई जाती है एंड स्फेरिकल सिमेट्री भी यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि स्फेरिकल जो सिमेट्री है वो सिर्फ और सिर्फ हमें प्रोटोजोन्स के कुछ एग्जाम्पल्स में हमें देखने को मिलती है, वो किसी दूसरे और ऑर्गेनिज्म में हमें देखने को नहीं मिलती है। यहाँ हम बात कर रहे हैं एनिमल्स के बारे में। नेक्स्ट कैरेक्टर्स में बात करें, protoplasm is differentiated into outer ectoplasm and inner endoplasm. जो इनका प्रोटोप्लाज्म होता है, प्रोटोप्लाज्म का मतलब हो गया सेल के अंदर जो भी लिक्विड भरा हुआ है उसको हम सामान्य रूप से प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। अब ये जो प्रोटोप्लाज्म होता है, जैसे कि ये एग्जाम्पल के थ्रू आप ये मान सकते हैं, जैसे कि ये कोई भी एग्जाम्पल मान लीजिए, ये न्यूक्लियस है, तो इस न्यूक्लियस में जो भी कुछ भरा हुआ रहता है तो इसमें दो लेयर फॉर्म हो जाती है। ये बाहर की तरफ कुछ लिक्विड जो पाया जाएगा उसको हम नाम देते हैं एक्टोप्लाज्म, और अंदर की तरफ जो पाया जाता है उसको हम एंडोप्लाज्म कहते हैं।
नेक्स्ट कैरेक्टर में बॉडी नेकड होती है, ये क्योंकि एक ही कोशिका है तो कोशिका के बाहर सेल मेम्ब्रेन पाई जाती है, तो या तो नेकड होंगे, अधिकांश तो नेकड ही होंगे, और बाउंडेड बाय ए पेलिकल, कुछ के ऊपर एक पेलिकल भी पाई जाती है। But in some forms may be covered with shell, और कुछ कुछ के ऊपर शेल पाया जाता है, एक कवच पाया जाता है। Often provide with an, sorry यहाँ पर एक्सटर्नल स्केलेटन, यानी ये बाहरी कुछ के ऊपर जैसे जो सेल मेम्ब्रेन है उसके बाहर की तरफ एक कवच पाया जाता है जो कि इसको बाहरी कंकाल का निर्माण करते हैं। यूनिसेलुलर बॉडी है वन एंड मोर न्यूक्लियस, जो एक कोशिका जो ये इनका शरीर है उसमें एक न्यूक्लियस यानी एक केंद्रक या एक से अधिक न्यूक्लियस पाए जाते हैं, और जो न्यूक्लियस पाए जाते हैं विच आर मोनोमॉर्फिक, वो समान आकृति के होंगे, और डाइमॉर्फिक या वो अलग अलग आकृति में द्विरूपी होंगे, दो रूप उसके पाए जाते हैं, मोनोमॉर्फिक होंगे या डाइमॉर्फिक होंगे। जैसे डाइमॉर्फिक में यहाँ पे एग्जाम्पल से थ्रू समझ सकते हैं, ये पैरामीशियम है, ये जो आपको ऑर्गेनिज्म जो दिखाई दे रहा है ये पैरामीशियम है, जिसको स्लीपर एनिमल भी कहते हैं, चप्पल की तली के समान होता है इसलिए इसको स्लीपर एनिमल कहते हैं। तो ये डाइमॉर्फिक, इसमें जब आप न्यूक्लियस देखेंगे तो इसमें micro nucleus and macro nucleus, macro का मतलब हो गया बड़ा और माइक्रो का मतलब हो गया छोटा। ये माइक्रो न्यूक्लियस है और ये जो इसके साथ में है ये मैक्रो न्यूक्लियस है। तो डाइमॉर्फिक न्यूक्लियस पाया पाया जा रहा है, तो एक हो गया मैक्रो न्यूक्लियस और दूसरा हो गया माइक्रो न्यूक्लियस। मैक्रो न्यूक्लियस जो है रेगुलेशन ऑफ मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़, उसका काम होता है उपापचयी क्रियाओं से संबंधित, या हम यूँ कहें सोमेटिक जो सेल के समान ये काम करता है, यानी सोमेटिक जो कार्य होंगे इसके रिप्रोडक्शन को छोड़कर जितने भी कार्य होंगे वो मैक्रो न्यूक्लियस उसको कंट्रोल करता है, जबकि micro nucleus regulation of genetic information, genetic जो इन्फॉर्मेशन होगी वो माइक्रो न्यूक्लियस के पास होती है। नेक्स्ट कैरेक्टर्स की बात करते हैं हम लोकोमोशन की, यानी protozoa गमन कैसे करते हैं। तो हमारे जैसे इनमें पैर तो पाए नहीं जाते, तो इनमें जो इनकी मेम्ब्रेन है उसी के द्वारा कुछ ना कुछ बनता है। तो यहाँ पर फेमस स्ट्रक्चर जिसको हम सुडोपोडिया के नाम से जानते हैं, कूटपाद के नाम से जानते हैं, वो यहाँ पर लोकोमोटरी ऑर्गन के रूप में पाए जाते हैं, जो कि फिंगर के समान होते हैं, अंगुली के समान होते हैं। इसको आप अमीबा में देख सकते हैं, ये अमीबा है। अमीबा में सूडोपोडिया बनते हैं, जैसे ये सूडोपोडिया है, ये भी सूडोपोडिया है, यानी इसकी मेम्ब्रेन आगे की तरफ एक उभार पैर के समान यानी अंगुली के समान निकल जाती है और इनको हम सूडोपोडिया कहते हैं।
फ्लैजिला भी लोकोमोशन में हम के लिए पाया जाता है, जो कि विप लाइक होता है, जैसे कि यूग्लिना में आपको फ्लैजिला देखने को मिलता है। हालांकि यहाँ पर दो यूग्लिना में दो फ्लैजिला पाए जाते हैं, लेकिन एक बहुत ही छोटा होता है और एक बड़ा होता है। जो बड़ा फ्लैजिला होता है वो इसको लोकोमोशन यानी पानी में तैरने में मदद करता है। इसके अलावा सीलिया भी पाए जाते हैं, जैसे कि पैरामीशियम में सीलिया पाए जाते हैं। छोटे-छोटे जो आपको स्ट्रक्चर जो दिखाई दे रहे हैं, ये जो स्ट्रक्चर है हेयर लाइक, ये सीलिया होते हैं, तो ये भी लोकोमोशन में मदद करते हैं, जो कि पैरामीशियम में हमें देखने को मिलते हैं। इसके अलावा और नन यानी लोकोमोशन के लिए ऑर्गन नहीं भी पाए जाएं, ऐसा जैसे कि कोई पै-, जो पैरासाइटिक होंगे उनमें इस तरह से कोई ऑर्गन नहीं पाए जाएंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं मोड ऑफ न्यूट्रिशन की, यानी पोषण की बात करते हैं। ये अपना भोजन कैसे लेते हैं, तो ये भोजन का टाइप यहाँ पर दो प्रकार का होता है, हिटरोट्रॉफिक एंड ऑटोट्रॉफिक। जो हिटरोट्रॉफिक होता है वो डोमिनेंट होता है, यानी अधिकांश जो होते हैं वो हिटरोट्रॉफिक होते हैं, जिसमें होलोजोइक एनिमल्स के समान, सेप्रोजोइक एंड पैरासाइटिक फॉर्म में ये पाए जाते हैं, इस तरह का न्यूट्रिशन अपना लेते हैं। ऑटोट्रॉफिक में यूग्लिना आता है जो अपना भोजन खुद बना सकता है, लेकिन ये कभी-कभी अपना भोजन खुद नहीं बनाता है, इसलिए इसको मिक्सोट्रॉफिक भी कहते हैं, यानी ये अपना भोजन खुद बना भी सकता है वो, लेकिन ये तब बनाता है जब ये सनलाइट में रहता है, जब इसको ये अपना फोटोसिंथ जो फोटोसिंथेसिस की जो प्रक्रिया है वो जैसा अपना भोजन खुद बना सकता है। लेकिन जब इस ये छाया में होता है, अपनी छाँव अवस्था में होता है, जहाँ पर शैडो हो रहती है, वहाँ पर ये एनिमल के समान बिहेव करता है। तो ये यूग्लिना जो है वो प्लांट्स और एनिमल्स के बीच की कनेक्टिंग लिंक माना गया है, क्योंकि ये एनिमल के समान और प्लांट के समान बिहेव करता है, इसलिए इसको दोनों के बीच की कनेक्टिंग लिंक माना गया है, जंतु और पादप कोशिका के बीच की योजक कड़ी कहा गया है। Cytostome and cytophagy is absent and present. Cytostome जिसको हम माउथ के समान मानते हैं, मुख के समान मानते हैं, और साइटोफाइजी जिसको हम एनस के समान मानते हैं, वो पाया भी जाता है और कुछ में नहीं भी पाया जाता है। जो बिल्कुल सरल प्रकार के होंगे प्रोटोजोन्स उनमें नहीं पाया जाता है, और जो एडवांस हो जाते हैं उनमें साइटोस्टोम और साइटोफाइजी पाए जाते हैं। जैसे कि साइटोस्टोम और साइटोफाइजी पाए जाएंगे वो इसमें पैरामीशियम शामिल है। पैरामीशियम में माउथ पाया जाता है और माउथ से यहाँ पर ये साइटोफाइजी पाया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं डाइजेशन की, यानी इसमें पाचन की। Occurs in intracellular which take place inside the food vacuole. जो डाइजेशन होता है वो इंट्रासेल्यूलर होता है, यानी सेल के अंदर होता है। क्यों होता है? क्योंकि एक ही सेल है तो सेल के अंदर ही डाइजेशन होता है।
और इस सेल में भी कुछ स्ट्रक्चर बनती है जिसको हम फूड वैक्यूल कहते हैं, जिसमें लाइसोसोम्स स्थित होते हैं। तो इन फूड वैक्यूल में डाइजेशन की प्रक्रिया होती है। इंट्रासेलुलर हमें डाइजेशन जो देखने को मिलता है बहुत ही कम एनिमल्स हैं जो उनको देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पर एक ही सेल है तो इंट्रासेलुलर में डाइजेशन पाया जाता है। Respiration, respiratory organs are absent, respiratory organs नहीं पाए जाते हैं, अनुपस्थित होते हैं। रेस्पिरेशन क्यों, रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स क्योंकि एक ही सेल है तो ऑर्गन्स तो वैसे ही एब्सेंट हो जाते हैं। Respiration process happen by diffusion through the body surface. Respiration की जो प्रक्रिया होगी वो डिफ्यूजन यानी विसरण की विधि के द्वारा होगी और ये इनकी जो शरीर होता है उनकी सतह के द्वारा डिफ्यूजन के द्वारा हो जाती है। जैसे कि यहाँ पर यूग्लिना में जैसे मान लीजिए कि बाहर की तरफ सी ओ टू और ओ टू जो रहती है, ओ टू अंदर प्रवेश करती है और सी ओ टू बाहर आ जाती है। ये जहाँ पर ज़्यादा मात्रा में रहती है उससे कम मात्रा की तरफ इनका प्रवाह होता है। चूँकि मेटाबॉलिक एक्टिविटी के द्वारा सी ओ टू इनके शरीर में ज़्यादा होगी तो ये बाहर डिफ्यूज़ कर दी जाती है और ऑक्सीजन बाहर ज़्यादा रहती है तो वो अंदर आ जाती है सिर्फ सरल डिफ्यूजन के द्वारा। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्सक्रीशन के बारे में, यानी उत्सर्जन के बारे में बात करते हैं। एक्सक्रीशन अमोनोटेलिक होते हैं, यानी ये अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। लेकिन यहाँ पर excretory organs are absent, excretory जो ऑर्गन्स होते हैं वो नहीं पाए जाते हैं, क्योंकि मैंने बताया कि आपको एक ही सेल पाई जाती है तो इस तरह की स्ट्रक्चर वैसे भी इनमें नहीं पाई जाती है। Excretion occur by diffusion, excretion की प्रक्रिया भी जैसे रेस्पिरेशन हो रहा है डिफ्यूजन के द्वारा, वैसे ही एक्सक्रीशन भी होगा। क्योंकि यहाँ अमोनिया है और अमोनिया गैसियस फॉर्म में पाई जाती है तो ये इनकी बॉडी की सरफेस के द्वारा इनका एक्सक्रीशन कर दिया जाता है, यानी जो अमोनिया जो रहती है उसको शरीर से बाहर कर दिया जाता है। इसके अलावा इसमें कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल भी पाई जाती है, जो कि यहाँ पर आपको ये कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है, एक और इसमें कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है। पैरामीशियम में एक्चुअली दो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल पाई जाती है। जो फ्रेश वाटर अमीबा है उनमें सिर्फ एक ही कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल पाई जाती है। तो कॉन्ट्रैक्टाइल जो वैक्यूल है वो ओस्मो रेगुलेशन में मदद करती है। ओस्मो रेगुलेशन यानी ये जो इनके शरीर के अंदर की तरफ जो पानी होता है, वाटर जो कंटेंट होता है, जो एक्सेस में हो जाता है, उसको बाहर करने में मदद करती है। Contractile vacuole found in fresh water protozoans, जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होती है वो सिर्फ फ्रेश वाटर प्रोटोजोन्स में हमें देखने को मिलती है, यानी ये पैरासाइटिक और जो मैराइन हैबिटेट में जो भी प्रोटोजोन्स पाए जाएंगे उनमें जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है वो नहीं पाई जाती है, एब्सेंट होती है।
जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल का निर्माण कैसे होता है, चूँकि ये फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं तो उन्हीं में कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल का निर्माण होता है। तो फ्रेश वाटर में मिनरल्स कम रहते हैं, तो मिनरल्स कम रहने से इनके शरीर में अंदर मिनरल्स ज़्यादा रहते हैं, तो पानी जो एच टू ओ है वो इनके शरीर में अंदर प्रवेश करता है। चूँकि अधिक मात्रा में वाटर प्रवेश कर जाए और इनका शरीर फट न जाए, इसलिए इनमें कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल का निर्माण हो जाता है, ताकि ये कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल के थ्रू पानी को बाहर करते हैं। तो इनमें ऑस्मो रेगुलेशन के लिए कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल पाई जाती है। रिप्रोडक्शन मेथड्स, यहाँ पर दोनों प्रकार का रिप्रोडक्शन यानी asexual reproduction and sexual reproduction दोनों प्रकार का रिप्रोडक्शन पाया जाता है। अलैंगिक जनन यानी asexual reproduction is more common, ये अधिक सामान्य होता है क्योंकि प्रिमिटिव होते हैं तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन सामान्य हो ही जाता है। इसका जो मेथड है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बाइनरी फिजन के द्वारा, मल्टीपल फिजन के द्वारा, जिसमें स्पोरुलेशन प्लाज्मोडियम में हमें देखने को मिलता है, प्लाज्मोटोमी इसमें पाई जाती है और बडिंग मेथड भी हमें देखने को इसमें मिलता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इसमें कॉन्जुगेशन, सिनगेमी एंड ऑटोमिक्सिस हमें देखने को मिलता है। इनमें जो कॉमनली जो देखने को मिलता है वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन डोमिनेंट होता है। यहाँ एग्जाम्पल में हमें यो यूग्लिना दिखाया गया, ये यूग्लिना है। यूग्लिना में ये लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन हमें देखने को मिलता है, लॉन्गिट्यूडनल और दो भागों में ये बढ़ रहा है, बाइनरी फिजन देखने को मिल रहा है। यहाँ एक ग्रूव डेवलप होती है, ये फरो और आगे बढ़ती है और ये दो यूग्लिना में डिवाइड हो जाता है। यहाँ हमें कॉन्जुगेशन भी देखने को मिलता है, दो पैरामीशियम आपस में जोड़कर कॉन्जुगेशन करते हैं, कुछ जेनेटिक मटेरियल का एक्सचेंज होता है और वापस सेपरेट हो जाते हैं और इस तरह से इनमें कॉन्जुगेशन देखने को मिलता है। नेक्स्ट बात करते हैं अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन प्रेजेंट होता है, अल्टरनेशन ऑफ पीढ़ी एकांतरण इनको देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी पाया जा रहा है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी पाया जा रहा है, तो इनका अल्टरनेशन ही यानी इनका एकांतरण ही इनमें इनको अल्टरेशन ऑफ जनरेशन प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं encystment commonly to resist unfavourable condition of food, temperature and moisture and also help in dispersal. यानी एनसिस्टमेंट इनके जो भी रिप्रोडक्टिव स्टेज के बाद में जाइगोट के चारों तरफ एक स्ट्रक्चर, एक शेल का निर्माण हो जाता है, एक कवच का निर्माण कर हो जाता है, जो कि इनको फूड, टेम्परेचर और मॉइस्चर की अनफेवरेबल कंडीशन से बचाने का काम करता है। साथ ही साथ इनको एक जगह से दूसरे जगह पे भी भेजने का काम करता है।
नेक्स्ट Protozoans में देखते हैं करेक्टर्स में, the single cell individuals not differentiated into somatoplasm and germ plasm. चूँकि यहाँ पर एक ही कोशिका पाई जा रही है तो सोमेटोप्लाज्म और जर्म प्लाज्म का डिफ्रेंशिएशन नहीं होता है, so therefore exempt from natural death. तो इनकी जो प्राकृतिक जो मृत्यु होती है वो नहीं होती है। मैं यूँ कहूँ कि इनमें रीजनरेशन की जो कैपेसिटी होती है वो सबसे अधिक होती है, क्योंकि इसमें जो एक ही सेल है उसमें सोमेटोप्लाज्म और जर्म प्लाज्म का डिफ्रेंशिएशन नहीं होता है। नेक्स्ट एंड लास्ट कैरेक्टर्स में देखते हैं exoskeleton. The body of the most animals is naked. ये हम देख चुके हैं कि अधिकांश का शरीर नेक्ड होता है, यानी सिर्फ मेम्ब्रेन पाई जा रही है बाहर की तरफ। कुछ के ऊपर पेलिकल पाया जाता है और कुछ में टेस्ट और शेल पाया जा रहा है on their body as exoskeleton. On the body of some protozoans and exoskeleton of calcium carbonate और सिलिका is found. जो एक्सोस्केलेटन होगा वो कैल्शियम कार्बोनेट का होगा या हो सकता है वो सिलिका का हो। तो ये कैल्शियम कार्बोनेट का जो हमें देखने को मिलता है वो फोरामिनिफेरा, रेडियोलेरा और हेलियोजोआ में देखने को मिलता है, जो कि ओशियनिक ऊज का निर्माण करते हैं, यानी चट जो ओशियन समुद्र जो होते हैं उसमें एक परत के समान ये बन जाते हैं, परत के समान बिछने का पत्थर के समान बन जाते हैं। और जो फोरामिनिफेरा और रेडियोलेरियंस जो हैं वो काफ़ी मजबूत पत्थर का निर्माण करते हैं, जिनको हम ट्रिपोली स्टोन के नाम से भी जानते हैं। और इनके द्वारा ऐसा माना जाता है कि जो इजिप्ट के पिरामिड है, सॉरी मिस्र के और इजिप्ट के पिरामिड हैं, उनका निर्माण में इनको अभी काम में लिया गया है। यहाँ पर ये फोरामिनिफेरा और रेडियोलेरियंस कुछ दिखाए गए हैं, इस तरह के ये इनके ऊपर शेल पाया जाता है, कवच पाया जाता है। ये बात हुई protozoa के जनरल कैरेक्टर्स के बारे में। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में क्लासिफिकेशन ऑफ protozoa, यानी protozoa का जो वर्गीकरण है उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो ठीक लगा होगा, अच्छा लगा होगा। Thank you.